सब्सक्राइब तो थे टॉपफव बॉलिवूड चैनल और प्रेस दी बेल आइकन फो लेटेस अपडेट्स हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे बॉलिवूड के सूपर एक्टर नवाज उतिन सिदीखी के लाइफस्टेल के बारे में नवाज उतिन सिदीखी के डेट ऑफ बर्थ 19 में 1974 है उनकी एच 45 येर्ज है बर्थ प्लेस मुझफफर नगर उत्तर प्रदेश इंडिया अगर बात करें उनके हाइट की तो वो 5.6 फीट के है और उनका वेट 65 केजीज है बात करें नवाज उतिन सिदीखी के होबीस की तो उन्हें फ्लाइंग काइट्स, वाचिंग फिल्म्स और फार्मिंग का बहुत बड़ा शौख है अगर बात करें उनके स्कूल की तो उन्होंने B.S.S. इंटर कॉलेज मुझफफर नगर उत्तर प्रदेश से अपनी स्कूलिंग कम्प्लीट की और उन्होंने गुरुकुल कंगरी युनिवर्सिटी हरीदवार उत्राकंड से अपने कॉलेज की एजुकेशन हासिल की बात करें उनके एजुकेशनल कॉलिफिकेशन की तो वो बैचलर ओफ साइन्स इन केमिस्ट्री है नवाजुद्दिन सिदीखी ने अंजली से शादी कर ली उनके दो बच्चे है एक बेटा यानी और एक बेटी शोरा नवाजुद्दिन सिदीखी के पेरेंट्स की बात करें तो उनके पिताजी का नाम नवाबुद्दिन सिदीखी था और वो एक फार्मर थे और उनकी मा का नाम महरोनीसा था नवाजुदिन सिदीखी के ब्रदर्स और सिस्टर्स की बात करें तो उनके च्छे भाई और दो बहन है नवाजुदिन सिदीखी ने बॉलिवूट की शुरुआत आमिर खान की फिल्म सर्फरोश में एक छोटे रोल से की थी उसके बाद उन्होंने 1999 की शूल, 2000 की जंगल और 2003 की मुनाभाई अम्बिबेस में नजर आए 2003 में नवाजुदिन सिदीखी ने इर्फान खान के साथ एक शॉर्ट फिल्म की जिसका नाम दबाई पास था 2005 में नवाजुदिन सिदीखी के पास कोई काम नहीं था और वो मुंबई में एक छोटे फ्लैट में रहते थे और उन्होंने कई साल वाच्मेन का काम भी किया फिर 2010 में पीपली लाइव मुवी में एक्टिंग करके उनको काफी ज्यादा फेम मिला उसके बाद नवास 2012 की फिल्म कहानी में नजर आए फिर उन्होंने गैंग्स ओफ वासेपुर में काफी जबरदस्ट एक्टिंग की 2012 में वामिर खान की मुवी तलाश में नजर आए फिर उसके बाद 2014 में सल्मान खान की फिल्म किक में उन्होंने काफी जबर्दस्त विलन का रोल किया और और्डियंस को उनकी एक्टिंग काफी ज्यादा पसंद आई 2015 में उन्होंने बजरंगी भाईजान और दी माउंटेन मैन में एक्टिंग की जिसके लिए उन्होंने कई सारे अवार्ड भी जीता नवाजुदिन सिदिखी नेट्फिक्स सीरीज सेक्रेट गेम्स में भी काम किया जो नेट्फिक्स की टॉप सीरीज में से एक है अगर बात करें उनके नेट वर्थ की तो उनकी टोटल नेट वर्थ 120 करोर्स है और एक मुवी में अक्टिंग करने के नवाजुदिन सिदिखी पांच करोर से भी ज्यादा चार्ज करते है नवाजुदिन सिदिखी मुंबई में एक लक्जिरिस 3BH के अपार्टमेंट के मालिक है इतना ही नहीं उनके पास और भी कई सारे प्रॉपरटीज है अगर बात करें उनके कार केलेक्शन की तो आज नवाज के पास काफी महेंगे कार्स का केलेक्शन है जैसे की मर्सिटीज बेंस GLE जिसकी खीमत 1.2 करोर से BMW 6 सीरीज जिसकी खीमत 72 लैक्स है दोस्तो अगर आप भी नवाजुदिन सिदीखी को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट करके बताए कि आपको नवाजुदिन सिदीखी की सबसे अच्छी फिल्म कौन सी लगी और जाने से पहले हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी कर देना और बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको हमारे लेटस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले